हेलो गाइस, जय Shri Krishna, good evening, how are you? पहले से कैसे हो? एकदम बढ़िया। और तबीयत का क्या चाल है, हाल चाल है? मुझे बॉडी बनाए रखना, फिटनेस का नंबर वन ध्यान रखना है, ठीक है? पढ़ाई तो करते ही रहना, पढ़ाई चलती रहेगी, लेकिन जब तक पढ़ाई चलेगी, स्टडी चलेगी, उसके साथ हेल्थ भी चलनी चाहिए आपकी। हाँ जी, तो अभी आपके एग्ज़ाम हो गए, सारे बच्चों ने लगभग, सारे क्या लगभग ना बोल करके यहाँ पे बोल देते हैं, सारे बच्चों ने एग्ज़ाम फिनिश कर दिए हैं। तो रिजल्ट का वेट है, रिजल्ट तो आपने बहुत अच्छा एग्ज़ाम दिया है, तो रिजल्ट भी आपका अच्छा ही आएगा। अब क्या है, कुछ बच्चों ने छोड़ करके, कुछ बच्चों को छोड़ करके लगभग सारे बच्चों ने नीट का, आईआईटी जेई का फॉर्म फिल कर दिया है, जो इस बार ट्वेल्थ अपीयर हुए थे। तो कुछ बच्चे अब सोच रहे थे कि चलो क्रैश कोर्स क्या करेंगे, अब डायरेक्ट वन ईयर की करनी चाहिए। बिल्कुल आप सही सोच रहे हो। कुछ बच्चे सोच रहे हैं चलो देख ही लेते हैं क्या चल रहा है नया, इतना ही सही कि कुछ क्या लिख करके आएंगे, पेपर का लेवल क्या है, तो वो भी अपने आप में बिल्कुल सही है। दोनों तरीके के बच्चे सही हैं। और तीसरे तरीके का बच्चा अगर मान लो ऐसा है कि चलो यार देख लेंगे क्या है, तो वो थोड़ा सा प्रॉब्लम में है, ठीक है। तो उस बच्चे से भी कहेंगे कि अब ये देख लेंगे वाला शब्द हटा दो, वर्ड हटा दो, और जो करना है उस फुल फ्लैश में आ जाओ, ठीक है। तो आज हम लोग डिस्कस करते हैं कि ड्रॉपर्स में जो बच्चे आए हैं उनको, क्योंकि अब वन ईयर की कोचिंग लेने का टाइम भी आ चुका है और बहुत बच्चों ने अपना प्लानिंग भी बना ली है, प्लान भी कर लिया है कि किस तरीके से करेंगे। देखिए, यही चीज मैं आपको समझाने आया हूं टेन मिनट्स के लिए, क्योंकि होता क्या है, बेसिकली स्टूडेंट कहता है जी मेरे घर में कोई था नहीं गाइड करने वाला, इसलिए मुझे जो लगा मैंने कोचिंग ले ली। पापा मम्मी तो ध्यान उतना देते नहीं थे, तो उन्होंने मुझे ही छोड़ दिया था कि जो आपको अच्छा लगे ले लो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम तो हैं, हम आपको बताएंगे कहाँ पे कैसे कोचिंग लें और क्या ऐसा करें ताकि आपको थोड़ा सा जल्दी सिलेक्शन हो। तो देखिए होता क्या है, एक इसके लिए मैं आपको छोटी सी स्टोरी यहाँ पे सुनाना चाहूँगा कि मान लीजिए किसी कंपनी वाले ने जॉब निकाली। अब जॉब तो उसने निकाल दी, अब उसमें से बहुत सारे लोगों ने जॉब का एडवर्टीजमेंट पढ़ा और पढ़ करके लगभग सारे लोगों ने ये कहा कि भाई, लगभग सारे लोगों ने ये कहा कि चलो कल इंटरव्यू के लिए चलते हैं।
और उस कंपनी के इंटरव्यू के टाइम पर पहुंच गए। उनमें से कम से कम बहुत ही मिनिमम लोगों ने, मतलब आप समझ लीजिए कि हंड्रेड लोग हैं तो लगभग चार से पांच लोगों ने सोचा, एक आइडिया आया उनको <clears throat> कि कंपनी में जॉब लेने जा रहे हैं लेकिन कंपनी के बारे में थोड़ा डिटेल कर लेते हैं, एक बार चीज़ें चेक कर लेते हैं कि ये कंपनी किस चीज़ की है, क्या प्रोडक्ट बनाती है, मान लो कल से हमें क्वेश्चन पूछेंगे तो हम उसको बता सकें। तो मतलब उन्होंने क्या किया कि कंप्लीट होमवर्क एक अपना कर लिया। अब वो सौ में से पांच लोग ऐसे थे जो कंप्लीट होमवर्क करके गए थे वहां पर और बड़ी शिद्दत के साथ गए थे। उनको ये पता था कि अगर हमें क्वेश्चन पूछा तो हम उसका आंसर कर पाएंगे। और यही वो चीज थी, क्योंकि हो सकता है उनको कंपनी में जॉब करने का कंप्लीटली आइडिया हो, शिद्दत से वो उन्होंने पूरा चेक किया कंपनी का डिटेल, फिर वो इंटरव्यू देने गए। तो आपको मैं बता दूं, बीएससी वाला पहुंचा, एमएससी वाला पहुंचा, पीएचडी वाला पहुंचा, एमबीए वाला पहुंचा, सारे लोग पहुंचे। लेकिन उसमें से भी जो फाइव लोग थे जिन्होंने कंप्लीट होमवर्क किया था वो अपनी पूरी तैयारी के साथ गए थे। तो जब प्रिपरेशन के साथ गए थे तो जो इंटरव्यू वाला था वो भी कई बार तो सोच सोच के थक रहा था कि मैंने इतने लोग इंटरव्यू के इंटरव्यू ले लिए हैं, कोई सेलेक्ट ही नहीं हो रहा, किस बात की इन्होंने एमएससी पीएचडी कर रखी है, किस बात का इन्होंने एमबीए कर रखा है, पता ही नहीं लग रहा, पूछ कुछ और रहे हैं, बता कुछ और रहे हैं। अब कुछ लोग तो क्या किया कि पता लगा एक फ्रेंड का फोन आ गया कि भाई इस कंपनी में वैकेंसी निकली है, तो वो समोसे खा रहा था उस समय, तो कह रहा समोसे खत्म कर लेता हूं उसके बाद दौड़ता हूं, तो दौड़ पड़ा वैसे ही, किसकी कंपनी है किसकी नहीं है, बस उसको इतना पता था कि भाई यहां पर असिस्टेंट की जगह निकली है, चल पड़ा। अच्छा, जैसे मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल कि किसी कंपनी में कंटेंट राइटर की रिक्वायरमेंट हुई, तो उसको ये नहीं लगा कि मैंने कंटेंट राइटिंग का मतलब फॉर एग्जाम्पल के लिए एमएससी वाले ने सोच लिया कि मैंने बायो से एमएससी कर रखी है तो मैं कंटेंट राइटिंग करूंगा। अरे ये तो देख लो कि वो कंपनी किस बात पे कंटेंट राइटिंग आपको करवा रही है। मैं एक जस्ट एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं क्योंकि जो एक्चुअली होगा मैं आपको बताता रहूंगा, होता ये है आज की डेट में। तो मतलब मानिए आप सौ में से पांच लोग ऐसे थे जो सीरियस थे, बाकी सब लोग ऐसे ही थे। मैं क्यों एग्जाम्पल दे रहा हूं, विद एग्जाम्पल के साथ अब अपनी बात को शुरू किया करूंगा और अपने एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया करूंगा। जिन लोगों को थोड़ा सा अच्छा लगता है सही है, नहीं लगता है कोई बात नहीं है, वो भी वीडियो देखें। अब बात करता हूं मैं इस चीज की। देखिए आज की डेट में इतनी भाग दौड़ है, इतनी भागम भाग लाइफ है, पेरेंट्स क्या बच्चे क्या, सब जो है किसी को टाइम नहीं है। क्वेश्चन ये है कि टाइम जा कहाँ रहा है, जा रहा है हमारा ऑनलाइन में, इंस्टाग्राम में, सब जा रहा है, जाता रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
फिलहाल के लिए इतना भी टाइम नहीं है कि दो घंटे कम से कम डिस्कस कर लें चीज़ों पे। जैसे बच्चे को पता है कि बोर्ड दे लिया, पेरेंट्स ने कहा बेटा गूगल पे सर्च मार ले, गूगल पे सर्च मार ले, जो कोचिंग है उसमें चला जा, फीस मैं दे दूंगा। बच्चा सोच रहा है कि मैं बड़ा हो गया हूं, लेकिन मैं कह रहा हूं अपने एक्सपीरियंस से कि बड़े जरूर हो गए हो छोटे मोटे, बट एक्सपीरियंस नहीं है आपके साथ। आप लोगों को उतना नहीं डिसाइड कर पाओगे चीज़ों को लेकर के जो आपको करनी चाहिए। तो सारे पेरेंट्स से मैं कहना चाह रहा हूं कि भाई देखो ऐसा है कि थोड़ा टाइम निकालो और टाइम दो। और बच्चों से भी कहना चाह रहा हूं, देखो आप लोग भी थोड़ी कोशिश किया करो सामने वाले से बात करके कि किस तरीके से कौन सी चीज़ आपके लिए सही होगी। सारी जो गूगल पे पड़ी हुई चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें सही हों बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। डिसीजन आप लिया करो सोच समझ करके, मतलब पेरेंट्स के साथ। अब हो क्या रहा है आज की डेट में कि जब से यूट्यूब पे अलग चीज़ें आ गई हैं, माने कि ठीक है जी मैंने इधर जाना है, ठीक है भाई इधर जान जाओ, लेकिन उसके बारे में एक बार चीज़ें डिसाइड कर लो कि कैसे आपको क्या करना है। ऐसा नहीं कि पता लगा आपके थोड़ा सा फ्रेंड ने बता दिया कि गया तो मैं भी नहीं हूँ, लेकिन वो उस कोचिंग में चलेंगे क्योंकि गूगल पे वो आ रही है, ठीक है। तो नुकसान आपका होगा, क्योंकि बहुत सारी कोचिंग तो क्या है कि मान लो आपने फीस दे दी तो फीस तो रिटर्न नहीं होगी, तो उसमें आपका पैसा भी जाएगा, टाइम भी बर्बाद होगा, दोनों चीज़ें होंगी। और एक चीज़ और है, अगर आपने अपना लेवल चेक नहीं किया और ऐसी जगह चले गए जहां पे पता लगा कि भीड़ की भीड़ है, तो भीड़ चाल में जा रहे हो, तो एक नुकसान और हो जाएगा। समझ रहे हो ना क्यों? क्योंकि लोग जो हैं ठीक है चल रहे हैं अपने हिसाब से, लेकिन आपको कोई ऐसे कोचिंग की रिक्वायरमेंट होती है जो आपको पर्सनल एक इंडिविजुअल गाइडेंस दे सके, तो उसके लिए ज़रूरत होती है, ठीक है। क्योंकि आपने भेड़ चाल में नहीं जाना है, चीज़ों को समझना है और थोड़ा सा एक्सपीरियंस लेना है खुद से, ठीक है। ये नहीं कि कुछ लोगों ने तो नई नई कोचिंग खोली, आप गए और वो अपना एक्सपेरिमेंट आपके ऊपर कर रहे हैं, ठीक है। तो खैर कोई नहीं, मुझे अब आपको ज़्यादा नहीं समझाना, हिंट के तौर पे आप लोग समझ गए होंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। फिलहाल आप बात ऐसी समझ लीजिए कि हम लोग न्यू बैच शुरू करने वाले हैं फोर्थ ऑफ जुलाई से, जो कि नीट ड्रॉपर्स के लिए होगा। जिन बच्चों ने इस बार एग्जाम दिया है उन बच्चों के लिए बैच शुरू होने जा रहा है। और आपको पता है कि हमारे यहाँ पे एक बैच में हम लोग थर्टी टू स्टूडेंट्स लेते हैं, तो इसलिए जल्दी करें और अपना एडमिशन लें, ठीक है ना। इसमें सारी प्लानिंग बता दूं वीडियो में, बता देता हूं दो मिनट के लिए। करने क्या वाले हैं, आपको इंडिविजुअल अटेंशन देंगे। किसी बच्चे के बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं है, बिल्कुल समझें, बेसिक कॉन्सेप्टों पे ध्यान देंगे। और जो बच्चे यहाँ पढ़ रहे हैं उनको पता ही है, और नहीं भी पढ़ रहे हैं उनको बता देता हूँ। सबसे ज़्यादा जो मेडिकल वाले की प्रॉब्लम रहती है वो फिजिक्स रहती है। केमिस्ट्री में कहता ज़रूर है मैं कर लूँगा कर लूँगी, लेकिन कई बार नहीं होता है। ध्यान रखना, वहाँ पे क्वेश्चन करने के लिए आपको बहुत प्रैक्टिस की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसलिए फिजिक्स केमिस्ट्री आपकी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा मेन होनी चाहिए। उसके बाद बायो को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि बायो अकेली 360 मार्क्स की आती है, ठीक है। तो कोई नहीं, थ्री सब्जेक्ट्स के साथ आप अपना बेस्ट दीजिए, हम लोग अपना बेस्ट देने को तैयार हैं, इसलिए आप एडमिशन लीजिए। फाइव डेज इन अ वीक क्लास चलेंगी, बाकी मैं आपको शेड्यूल समझा दूंगा वीडियो के अलावा। मैं वीडियो इसलिए डाल रहा हूं ताकि जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया है उनको भी पता लग जाना चाहिए कि उनका एडमिशन फोर्थ ऑफ जुलाई के बैच में हुआ है। तो बाकी हम और इन्फॉर्म आपको करने वाले हैं, ठीक है ना। तो फर्स्ट बैच फोर्थ जुलाई से शुरू कर रहे हैं, फिर एक वीडियो नया बनाऊंगा ऑनलाइन के लिए बताऊंगा उसमें कंप्लीटली। और फीस में भी, इसमें भी डिस्काउंट चल रहा है, ऑनलाइन में भी डिस्काउंट चल रहा है। अगर कोई बच्चा हमें ज्वाइन नहीं कर पा रहा है किसी भी कारण बस, कोई भी कोचिंग मत लो, ये मैं कह रहा हूँ, आप हमें ऑनलाइन ज्वाइन करो, बहुत कम फीस है। उसके बाद हम आपको बताते रहेंगे सारी चीज़ें किस तरीके से क्या आपको करना है, ठीक है। डाउट आपके प्रॉपर लेते रहेंगे, बाकी की चीज़ें मिल करके बताते हैं। मिलने का मतलब फ़ोन करो आप लोग, फिर बताते हैं चीज़ों को, ठीक है। Okay, thank you so much, next में मिलते हैं।